हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स का सत्तर प्रश्न करेंगे और सत्तरों प्रश्न सत्तरों प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है, किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान होता है शून्य होता है। आप सभी याद रखिएगा शून्य होता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है बोर्ड में। अगला देखिए, तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है, श्रेणी क्रम में जोड़े गए परिणामी धारिता आपको ज्ञात करना है। तो श्रेणी बट्टे के रूप में जोड़ना है तीन संधारित्र को, तो जोड़ दीजिए और बताइए सी हो सी हो गया एलसीएम आपका one plus one plus one यानी वन बट्टे सी बराबर आपका आ गया कितना, तीन बट्टे सी, यानी ये अपन ये ऊपर जाएगा तो ये भी क्या ऊपर चले जाएगा। सी का मान निकाल लीजिए, सी बराबर कितना हो जाएगा, सी बट्टे आपका थ्री आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी नंबर हो जाएगा। अगले देखिए अगला प्रश्न क्या है, क्वेश्चन पूछा गया है दो सेलों को जिनके विद्युत वाहक बल E1 और E2 तथा आंतरिक प्रतिरोध R1 और R2 है समांतर क्रम में जोड़ा गया, इसका समतुल्य विभा बल आपको याद करना है। समतुल्य विभा बल कितना हो जाएगा, देखिए E one E one R one plus E two R two बटे are one plus are to हो जाएगा। याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। अगला है एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता होती है, इसकी चुंबकशीलता होती है mu greater mu greater mu greater than एक हो जाएगा, एक ही रहेगा, म्यू ग्रेटर देन एक होगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला है ध्रुव प्रबलता का ऐसा है मात्रक क्या होता है, एम्पियर मीटर होता है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगला है विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है उस तत्व का नाम क्या है, उसका नाम नाइक्रोम है, सही से लिख लीजिएगा नाइक्रोम होता है, ठीक है, नाइक्रोम या इस तरह से नाइक्रोम कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है शोषित विद्युत ऊर्जा, शोषित विद्युत ऊर्जा यह विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है, आप सभी जानते हैं विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है। व्हीटस्टोन ब्रिज से मापा जाता है। उच्च प्रतिरोध, उच्च प्रतिरोध तथा निम्न प्रतिरोध आपका क्या हो जाएगा, दोनों हो जाएगा। व्हीटस्टोन ब्रिज से मापा जाता है उच्च तथा निम्न प्रतिरोध। एक विद्युत धारा का समीकरण दिया गया है, आई आई का मान इतना दिया है, इसे निरूपित है, ठीक है। विद्युत धारा की आवृत्ति इसमें ज्ञात करना है, इसके आवृत्ति आपका पचास हो जाएगा, ठीक है। प्रतिघात का मात्रक क्या होता है आप सभी को बताना है। प्रतिघात, प्रतिरोध, प्रतिबाधा तीनों का मात्रक ओम होता है, याद रखिएगा। प्रतिघात, प्रतिरोध, प्रतिबाधा तीनों का ओम होता है। शीर्ष धारा आई नोट और वर्गमूल धारा I R M S में संबंध क्या होता है, तो इसके इसके संबंध इसका संबंध क्या होता है, आई नोट आई नोट बराबर root two I R M S. आप सभी आपको आप सभी जानते होंगे I R M S बराबर होता है आई नोट बट्टे रूट टू, लेकिन आई नोट को इधर कर लिया गया है, ठीक है, आई नोट को इधर कर लिया है तो ये इधर चला गया है, तो इस तरह से आपका बन गया है। तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल ये सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए, एक निकट दृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति स्पष्ट स्पष्ट देखने के लिए व्यवहार करता है, किस लेंस का व्यवहार करता है? तो वह अवतल लेंस का व्यवहार करता है, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है। कांच से हवा में प्रवेश करते समय प्रकाश का क्रांति कोण सबसे कम होता है, तो यह होता है बैंगनी रंग, बैंगनी रंग के लिए। एक पतले फिल्म जिसका अपवर्तनांक म्यू है का न्यूनतम विचलन, विचलन कोण क्या हो जाएगा? Mu minus one into A हो जाएगा। सभी स्टूडेंट याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत बार पूछता है क्वेश्चन, पूछा गया है ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में कई बार। प्रकाश के अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति की पुष्टि करता है, ध्रुवण करता है, ठीक है, ध्रुवण। अब देखिए अगला है क्या, एक लेंस, एक लेंस म्यू बराबर आपका दिया है 1.5 का नाभ्यंतर हवा में 20 सेंटीमीटर, इसका नाभ्यंतर एक माध्यम में जिसका अपवर्तनांक 1.5 हो जाता है, तो इसका बतलाना है कितना आंसर हो जाएगा। इसका जो आंसर आपका हो जाएगा इन्फिनाइट हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा ई क्रॉस बी वेक्टर के समांतर होती है, ऑप्शन डी हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युतीय क्षेत्र के अनुपात का मात्रक क्या हो जाएगा? इसका मात्रक हो जाएगा एस एम इनवर्स होगा। उत्सर्जित फोटोन इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा यह निर्भर करती है, तो यह आपका प्रकाश के तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। इनमें से कौन आवेश रहित है? देखिए फोटोन कण आपका आवेश रहित हो जाएगा। चलिए हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी अवरक्त, अवरक्त भाग में पड़ती है? तो इस श्रेणी का नाम क्या है? देखिए लाइमन श्रेणी है, ठीक है, ठीक है, लाइमन श्रेणी नहीं पड़ती है, कौन हो जाएगा? लाइमन श्रेणी हो जाएगा, और पड़ती है बामर श्रेणी। और देखिए दोस्तों इस सभी का पीडीएफ जो है ना, इस सभी का पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देते हैं, ठीक है। पीडीएफ लेना है तो टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, चैनल टेलीग्राम का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे इस वीडियो के, ठीक है, और अबाउट सेक्शन में दिया गया है, या फिर आप लोग टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर लीजिए, जो इस चैनल का नाम है वही आप लोग टेलीग्राम पर सर्च कीजिए, वो चैनल का चैनल आ जाएगा, वहाँ से आपको इस सभी का पीडीएफ हम दे देते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, उसके दूसरे बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कितना हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा इसमें जो हो जाएगा माइनस तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जितने समय में किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की राशि अपने प्रारंभिक परिणाम की आधी हो जाती है ना, उसे कहते हैं अर्ध आयु कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? उसे अर्ध आयु कहते हैं। तो अर्ध आयु कहते हैं, यानी अर्ध आप जानते हैं अर्ध आयु बराबर फार्मूला होता है, क्या होता है? टी हाफ, टी हाफ बराबर होता है जीरो दशमलव छः नौ तीन बट्टे लैम्डा। और यहाँ पर ये लैम्डा क्या है आपका, ये जो आपका लैम्डा क्या है, आप इस सभी इस फार्मूला को याद रखिएगा, कई बार बोर्ड ने क्वेश्चन को पूछा है। यहाँ पर जो लैम्डा है आपका छः गुणांक है, ठीक है, छः गुणांक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप चलिए अगला क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पर आवर्त चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, ये बीटा किरणें विक्षेपित होता है। देखिए चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र दोनों में विक्षेपित होता है, ठीक है। बीटा किरणें एन टाइप, एन टाइप का जर्मेनियम प्राप्त करने के लिए जर्मेनियम में मिलाया गया अपद्रव्य होना चाहिए, यह पंच संयोजक होना चाहिए, ठीक है, पंच संयोजक। चलिए अगला देखिए, डायोड का उपयोग करते हैं, डायोड का उपयोग करते हैं एक रेक्टिफायर की तरह करते हैं। नैंड गेट का बुलियन व्यंजक आपको ज्ञात करना है, आप सभी जानते हैं एंड गेट का क्या होता है, तो नैंड गेट का भी एंड गेट का होता है, एंड गेट का ए डॉट बी बराबर वाई होता है। हम आपको बतलाए हैं, इस एन के बदले रेकरिंग चढ़ा दीजिए। देखिए किस ऑप्शन में आपको ऑप्शन नंबर बी ए में दिखाई दे रहा, बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए पृथ्वी के किसी स्थान पर टीवी परेशन टावर की ऊंचाई 245 मीटर, जितनी अधिकतम दूरी तक इस टावर का प्रसारण पहुंचेगा वह कितना हो जाएगा। कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट इसी तरह से पूछा गया है, ठीक है। तो यह आपका ये छप्पन किलोमीटर आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल जो भी सी दिए हैं बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। निर्वात में विद्युतीय परावैद्युतांक का मान होता है, इसका मान होता है आठ दशमलव आठ पाँच गुने ten to the power minus faraday minus बारह फैराडे प्रति मीटर होता है, ठीक है। ऑप्शन सी होगा। विद्युत विद्युतीय बल क्षेत्र का मात्रक है, विद्युतीय बल क्षेत्र का मात्रक है वोल्ट मीटर इनवर्स। विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर धाराओं का बीजगणितीय योग होता है शून्य होता है, याद रखिएगा शून्य होता है। विभवमापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए सुग्राहिता बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ता है, इसकी तार की लंबाई को बढ़ाना पड़ता है, ठीक है। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है विभव विभवमापी के द्वारा मापा जाता है, विभवमापी से ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी सही उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा। विद्युत परिपथ की शक्ति, अब आपको इसकी विद्युत परिपथ को पी से सूचित करते हैं, इसकी शक्ति होता है वी स्क्वायर बट्टे आर, आप सभी याद रखिएगा वी स्क्वायर बट्टे आर. गतिशील आवेश उत्पन्न करता है, गतिशील आवेश उत्पन्न करता है विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। एक आदर्श वोल्ट मीटर प्रतिरोध, एक आदर्श वोल्ट मीटर, एक आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है कि आदर्श ए मीटर का पूछ रहा, आदर्श ए मीटर का प्रतिरोध होता है, आदर्श ए मीटर पूछा है शून्य हो जाएगा, ठीक है। आदर्श ए मीटर का प्रतिरोध होता है शून्य होता है। अगर पूछेगा सिर्फ आदर्श पर, आदर्श ए, आदर्श पूछेगा ए मीटर का प्रतिरोध होता है बहुत कम होता है, अभी आदर्श लगा दिया है तो शून्य हो जाएगा। पूछेगा वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो बहुत अधिक होता है, पूछेगा आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो बहुत अधिक अधि अनंत हो जाएगा, ठीक है। एक आदर्श वोल्ट मीटर का आदर्श पूछा है वोल्ट मीटर का तो अनंत हो जाएगा इसका, ठीक है। पूछेगा वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो बहुत अधिक हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किसकी चुंबकशीलता अधिक होती है? चुंबकशीलता किसकी अधिक होती है? तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ की, ठीक है। अब चलिए, दो समान चुंबक जिनमें प्रत्येक का प्रत्येक का चुंबकीय आघूर्ण एम है, परस्पर लंबवत रखे जाते हैं, वह वह एक क्रॉस का चिन्ह बनाते हैं। निकाय का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण हो जाएगा रूट टू एम हो जाएगा। निम्न में से कौन सा नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है? तो यह है लेंज का नियम। किस कौन सा नियम हो जाएगा? लेंज का नियम। चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा मात्रक इनमें से नहीं है, कौन हो इसमें से नहीं है? तो यह आपका एच हो जाएगा, ठीक है। ट्रांसफार्मर का क्रेड बनाने के लिए सबसे उपयुक्त पदार्थ निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका नाम है मुलायम इस्पात, मुलायम इस्पात। निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है? आपको बतलाना है इसमें से कौन वेक्टर राशि यानी सदिश राशि इनमें से कौन है। तो देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यह आपका सदिश राशि है, ठीक है। अब चलिए, समविभवी पृष्ठ पर एक इलेक्ट्रॉन को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक विस्थापित करने में विस्थापित करने में कार्य नहीं होता है, ठीक है। जब एक परीक्षण आवेश को अनंत से किसी विद्युत द्विध्रुव के लंब लंब अर्धक अर्धक के अनुदिश लगाया जाता है तब क्या गया कार्य कितना होता है? तो क्या गया कार्य आपका शून्य हो जाएगा, ठीक है, शून्य हो जाता है। एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन एक दूसरे के समीप आ रहे हैं, ठीक है। इन निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगा? इसकी स्थितिज ऊर्जा आपका घट जाती है, ठीक है, घट रही है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए विरामावस्था में सौ वोल्ट विभवांतर पर एक इलेक्ट्रॉन तथा एक अल्फा कण त्वरित करने पर इसके संवेगों का अनुपात कितना हो जाएगा? इसका हो जाएगा root under M E upon root root under M E upon two M E हो जाएगा, ऑप्शन डी। क्या है? अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। आर दूरी पर स्थित दो बिंदुओं आवेश प्लस क्यू तथा प्लस क्यू के बीच बल है एफ एफ है। यदि एक आवेश स्थिर हो तथा दूसरा दूसरा उसके चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्त में चक्कर लगा लगाए तो एक चक्कर में क्या गया कार्य कितना हो जाएगा? तो इसका कार्य जो हो जाएगा शून्य हो जाएगा, ठीक है। एम द्रव्यमान तथा इलेक्ट इलेक्ट ई आवेश का एक इलेक्ट्रॉन विरामावस्था में भी भी विभवांतर पर त्वरित होता है। इलेक्ट्रॉन का अंतिम वेग हो जाएगा root under two electron volt upon M हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक विद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु यानी आर थीटा पर किसी किसी बिंदु यानी पूछा है तो आर थीटा पर विद्युत विभव का व्यंजक क्या होता है, और पाँच नंबर में सिद्ध करने के लिए भी पूछता है तो यही यही पूछेगा, ठीक है। सिद्ध अगर पाँच नंबर में पूछेगा तो यही पूछेगा, और जो अक्षीय और निरक्षीय स्थिति होता है वो नहीं वो नहीं पूछेगा, पूछेगा किसी बिंदु यानी आर आर कोमा थीटा पर पाँच नंबर में यही पूछता है, यही इंपॉर्टेंट है, आप सभी अच्छे से कर लीजिएगा। वन बट्टे four pi epsilon naught into P cos cos theta upon R square आएगा, ठीक है, इसी को सिद्ध करना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक प्रोटॉन तथा एक अल्फा कण समान विभवांतर से त्वरित किए जाते हैं, यदि ईपी तथा ई ईपी तथा ई इन्फिनाइट क्रमशः उनकी गतिज ऊर्जाएं हो और वीपी तथा वीए उनके वेग हो तो क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा ये आपका ये ईपी बराबर हाफ ई ही इन ई इन्फिनाइट और वीपी बराबर V A upon root two हो जाएगा। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब एक किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से बहुत दूर आर दूरी पर विद्युत विद्युत विभव समानुपाती होता है, यह होता है वन बटे आर स्क्वायर के। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है जो निर्दिष्ट होती है, जो निर्दिष्ट होती है दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर, ठीक है। अब है एक स्टेट कूलम बराबर होता है कितने कूलम के, तो यह होता है एक बट्टे तीन गुने दस की घात माइनस नौ कूलम के, ठीक है। ई वेक्टर तीव्रता के समरूप विद्युत क्षेत्र में पी वेक्टर द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक विद्युत विद्युत द्विध्रुव क्षेत्र की दिशा में लंबवत स्थित है। इसे इसे इस स्थिति से 180 डिग्री घुमाने में क्या गया कार्य कितना हो जाएगा, इसका जो कार्य आपका हो जाएगा ये शून्य हो जाता है इसका कार्य, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। साबुन के एक बुलबुले को एक ऋणायन ऋणायत ऋणात्मक आवेश दिया जाता है, इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी, इसकी जो त्रिज्या हो जाएगा यह आपका बढ़ेगा, ठीक है। परमाणु क्रमांक 50 वाले एक नाभिक की त्रिज्या नौ गुने ten to the power minus पंद्रह मीटर है, इसके पृष्ठ पर विद्युतीय विभव का मान ज्ञात करना है तो आठ गुने टेन टू the power छः वोल्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रोटॉन को एक वोल्ट विभवांतर से त्वरित किया जाता है, इसके द्वारा ग्रहण की गई ऊर्जा होगी, इसके एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, एक प्रोटॉन को एक वोल्ट विभवांतर से त्वरित किया जाता है, इसके द्वारा ग्रहण की गई ऊर्जा कितना होगा, अभी आप बताएं तो कितना हो जाएगा, आप सभी बताइए, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर त्रिज्या के गोलाकार चालक को क्यू आवेश दिया जाता है, ठीक है। क्यू आवेश वाले कण को इसके केंद्र से पृष्ठ तक ले जाने में ले जाने में क्या गया कार्य कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है, दो कूलाम आवेश को एक बिंदु से एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में 20 जूल कार्य करना पड़ता है, इन बिंदुओं के बीच विभवांतर कितना हो जाएगा, तो 10 वोल्ट का हो जाएगा। दो प्लेटों के बीच विभवांतर 10 की घात 5 वोल्ट है और उनके बीच की दूरी चार गुने दस की घात माइनस तीन मीटर है। इन प्लेटों के बीच स्थित एक इलेक्ट्रॉन पर बल का मान कितना हो जाएगा, तो यह चार गुने ten to the power minus बारह न्यूटन हो जाएगा, ठीक है, न्यूटन ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, एक समरूप विद्युत क्षेत्र की दिशा एक्स अक्ष के धनात्मक दिशा के अनुदिश है, ठीक है। मूल बिंदु ए और एक्स अक्ष पर एक्स बराबर आपका पॉजिटिव प्लस वन सेंटीमीटर पर बिंदु बी तथा वाई अक्ष पर y बराबर प्लस वन सेंटीमीटर पर बिंदु सी है। बिंदु ए बी तथा सी पर विद्युत विभव संतुष्ट करते हैं। इस देखिए चार ऑप्शन दिया गया है, यह किसके अनुदिश हो जाएगा? तो यह अनुदिश आपका हो जाएगा V A greater than V B के, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला देखिए, दो समान बिंदु आवेश एक्स पर बिंदुओं एक्स बराबर दिया है माइनस ए तथा एक्स बराबर प्लस ए पर स्थित है। एक अन्य बिंदु आवेश क्यू मूल बिंदु पर मूल बिंदु पर रखा है। यदि क्यू को एक्स अक्ष पर स्वकल स्वल्प दूरी एक्स से विस्थापित किया जाए तो उसके स्थिति ऊर्जा में परिवर्तन लगभग अनुक्रमानुपाती है। कितना हो जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा एक्स एक्स स्क्वायर के, ठीक है। अगला है आपका, एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन के चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर घूम रहा है, ठीक है। एक चक्कर घूमने में क्या गया कार्य हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किसी बिंदु आवेश से एक निश्चित दूरी पर विद्युत क्षेत्र 500 वोल्ट प्रति मीटर तथा विद्युत विभव 3000 वोल्ट है, यह निश्चित दूरी, यह निश्चित दूरी कितना हो जाएगा? तो ये आपका 6 मीटर हो जाएगा, ठीक है। प्लस आठ माइक्रोकुलम तथा प्लस बारह माइक्रोकुलम के दो बिंदु आवेश वायु में परस्पर 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित, इन्हें 4 सेंटीमीटर निकट खिसकाने में कितना कार्य लगेगा? तो इसमें क्या गया कार्य आपका 5.8 जूल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला है आपका, एक धनावेश को निम्न विभव के क्षेत्र से उच्च विभव के क्षेत्र में ले जाया जाता है, आवेश की स्थितिज ऊर्जा में क्या होगा? बढ़ेगी, घटेगी या परिवर्तित रहेगी या अनिश्चित रहेगी, बतलाना है। तो ये आपका हो जाएगा बढ़ जाती है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन की ओर ले, ले लाने पर निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगा? तो यह बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। एक्स अक्ष की दिशा में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई यदि जीरो दशमलव दो कूलम के आवेश को क्षेत्र की दिशा में 60 डिग्री के कोण पर 2 मीटर विस्थापित करने में 4 जूल करना पड़ता है, ठीक है। ई का मान इसमें कितना हो जाएगा? ई का जो मान आपका हो जाएगा ये 20 न्यूटन प्रति कूलम हो जाएगा। नॉर्मिकल न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, सॉल्व थोड़ा करना होगा। किसी बिंदु एक्स वाई जेड पर विद्युत विभव भी आपको दिया है फोर एक्स स्क्वायर वोल्ट है। बिंदु, बिंदु पर बिंदु का मान दिया गया है तीनों का एक्स वाई जेड, ठीक है। उसमें दिया है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वोल्ट प्रति मीटर में इसका मान कितना हो जाएगा, ये 8 ऋणात्मक एक्स अक्ष के अनुदिश हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल ये सही उत्तर हो जाएगा। और इसका पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम पर डाल देंगे, आप सभी स्टूडेंट वहां से ज्वाइन हो जाइएगा। एक बार सभी क्वेश्चन को देख लीजिएगा, ठीक है। इतना आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछता है नहीं, ठीक है। 4-5 क्वेश्चन रहता है 70 में से, तो 70 क्वेश्चन पूछेगा, उसमें से आपको 35 ही प्रश्न का जवाब देना है, तो सिंपल से 35 प्रश्न का जवाब दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में आपके साथ।